दोस्तों, काफ़ी टाइम से मैं ऐसे noodles को खोज रही थी जो टेस्टी होने के साथ साथ healthy भी होने चाहिए तो मुझे ये noodles मिले जो कि आटे से तैयार किए गए हैं। दिखने में ये बहुत ही टेस्टी लग रहे होंगे आपको, लेकिन आज हम इसको ट्राई करेंगे और आपको बताएँगे खाने के बाद। एकदम ऑनेस्ट review आपको देंगे हम कि ये बनने के बाद कैसे लगते हैं। दोस्तों, इस noodles का नाम है slurrp farm millet noodles, जो कि आटे से तैयार किए गए हैं। आटे की वजह से ये काफ़ी healthy भी है दोस्तों, आप इसको बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो इसको कैसे बनाया जाएगा दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसको हम बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए हमें एक पैकेट लेना होगा noodles का। अब इसको हम खोल के देखते हैं कि इसके अंदर कितने noodles निकलते हैं। तो इस तरीके से हम इसको फाड़ लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एक ही पैकेट में इतने सारे noodles निकल के आए हैं। तो अब इन noodles को हम उबाल लेते हैं, बॉईल कर लेते हैं दोस्तों। पानी को पहले से अच्छे से गर्म करेंगे, जैसे ही पानी खौलने आएगा उसके बाद ही हम इसमें ये noodles ऐड करेंगे। आप चाहें तो उनको तोड़ के भी उबाल सकते हैं दोस्तों, लेकिन हम ऐसे ही बनाने वाले हैं। इन noodles को उबलने में दोस्तों पाँच मिनट ही लगे थे, ये एकदम परफेक्ट उबल चुके थे। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम ड्रेन करेंगे किसी छन्नी के द्वारा। इसका जो पानी है हम निकाल देंगे दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, हमने सारा पानी निकाल दिया है। तो अब इन noodles में हम कोई सा भी कुकिंग ऑयल लगा देते हैं, जिससे कि ये चिपकेंगे नहीं। तो हम यहाँ पे दो चम्मच कुकिंग ऑयल लगा देते हैं इसमें। तो अब इन noodles को हम बनाने की तैयारी करेंगे दोस्तों। एक पैन में हम दो छोटे चम्मच कुकिंग ऑयल को ऐड करेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुका है। सबसे पहले इसमें हम प्याज को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली हुई है दोस्तों। इसको हमने स्लाइस में कट किया हुआ है। आप चाहें तो प्याज को बारीक काट कर भी ऐड कर सकते हैं। अब इस प्याज को हम हल्का सा ही भूनेंगे दोस्तों, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है हमें इस प्याज को। और अब इसमें हम थोड़ी सी मिर्च ऐड करेंगे। आपके घर पे छोटे छोटे बच्चे हैं, आप छोटे बच्चों के लिए तैयार कर रहे हैं तो आप यहाँ पे हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। स्लाइस में कटी हुई हमने यहाँ पे शिमला मिर्च ऐड कर ली है एक मीडियम साइज़ की। इसको भी हल्का सा ही हम भूनेंगे। और अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को भी हमने स्लाइस में कट किया हुआ है। इससे क्या होता है दोस्तों, जो हम noodles बनाते हैं वो दिखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो इसलिए हमने ये सारी सब्जियाँ स्लाइस में कट की हुई हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक और लहसुन का पेस्ट हम बाद में इसलिए ऐड कर रहे हैं दोस्तों, जिससे कि इसका फ्लेवर बना रहता है।
दोस्तों, आप चाहें तो यहाँ पे और भी सब्ज़ियाँ ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे, जो कि noodles के साथ ही निकला हुआ है। एक पाउच निकला है इसमें दोस्तों, इसका पाउडर हम निकाल लेते हैं किसी कटोरी में। अब इसको हम घोल लेंगे पानी में। अच्छे तरीके से इस पाउडर को हमें पानी के साथ घोल लेना है। अब इसको हम सब्जियों में ऐड कर देंगे। इससे क्या होता है दोस्तों, ये जो मसाला है इसका भी फ्लेवर इसमें बना रहता है बाद में ऐड करने से, और इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। पहले से मसाला जब हम ऐड कर देते हैं तो वो काला पड़ जाता है दोस्तों, इसलिए हम बाद में ही इसको ऐड करेंगे। तो इसका जो फ्लेवर है वो भी बना रहेगा और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आता है। तो अब ये भुन चुका है, हमें ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं भूनना है। अब इसमें हम स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। नमक को भी हम ध्यान से ऐड करेंगे क्योंकि इसके मसाले में भी नमक पहले से ही है दोस्तों। अब noodles को हम ऐड कर लेते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पे पूरा एक पैकेट तैयार किया है जिसमें कि पाँच लोग आराम से खा सकते हैं। अच्छे तरीके से हम इनको मिक्स कर लेंगे, दोनों हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे इनको, तो ये हमारे noodles बनके तैयार हो जाएँगे। अब इनको हम सर्व करेंगे और हम बताते हैं कि ये कैसे बने थे। दिखने में तो ये आपको बहुत ही टेस्टी लग रहे होंगे। तो दोस्तों, दिखने के साथ साथ ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। खासकर बच्चों को इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा पसंद आता है और ये आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकते। आप देर तक इसको रखेंगे फिर भी ये नहीं चिपकते हैं दोस्तों। आप इनको बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बच्चे यूँ ही चट करके आने वाले हैं। इसका जो टेस्ट है दोस्तों मसाले का, वो एकदम इंडियन स्टाइल में है, एकदम अलग फ्लेवर है इसका और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आसानी से ये मार्केट में मिल जाते हैं या फिर आप इनको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू.